आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ fingerprint live animation 4K application को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो ये एप्लीकेशन है क्या और इसे अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़ सबसे पहले इसे प्ले स्टोर में जाके अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इस एप्लीकेशन के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो अबाउट this app का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके इसकी पूरी जानकारी आप जो है ले सकते हैं। इसके अलावा इसके रिव्यूज़ रेटेड वगैरह देखना है तो आप देखते हो फोर पॉइंट जीरो उसको स्टार मिला, वो फोर के रिव्यूज़ है। रेटेड देखते हो थ्री प्लस रेटेड है एंड गाइज यहाँ पर देखते हो फाइव हंड्रेड के इसकी जो है डाउनलोडिंग है। अब कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम अपनी फ़ोन में इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और गाइज एप्लीकेशन ओपन करने के बाद सबसे पहले लैंग्वेज चूज़ करनी है, उसके बाद टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अब जैसे टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है दो तीन बार और उसके बाद इस तरह से जो एप्लीकेशन रहेगी वो फाइनली हमारे सामने ओपन हो जाएगी। अब गाइस तो इसके अंदर आपको मिलता क्या है, तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक फिंगरप्रिंट एनिमेशन वॉलपेपर है, जिसके अंदर आपको क्या होगा कि इस तरह से वॉलपेपर्स मिलेंगे, साथ ही साथ इस तरह से फिंगरप्रिंट एनिमेशन ऊपर की साइड में आपको मिल जाएगा, जो कि गाइस आप अपने वॉलपेपर में सेट कर पाएंगे, ठीक है। तो कैसे यूज़ करना है, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला, इसके अंदर भी वॉलपेपर है, इसके अंदर भी वॉलपेपर, अलग अलग एनिमेशन जो है वॉलपेपर में फिंगरप्रिंट वाला जो थम्स वाला जो एनिमेशन रहता है वो फिंगरप्रिंट वाला एनिमेशन आएगा, ठीक है। जैसे एनिमेशन के ऊपर क्लिक करते हैं तो इस तरह से अलग अलग एनिमेशन आएंगे वॉलपेपर के ऊपर, जैसे ये वाला है, ये वाला, ये सभी अलग अलग जो है एनिमेशन हमारे सामने आएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे ये वाला सेट करना है तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा और गाइज यहाँ पर आप देखते हो इस तरह से वॉलपेपर बहुत सारे अलग अलग मिलेंगे और इस तरह से जो थंब है वो यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट है वो हमारे सामने आ जाएगा, ठीक है। देखते हो जैसे अलग अलग वॉलपेपर आपको लेने हैं तो अलग अलग यहाँ से आप वॉलपेपर भी चूज़ कर पाएंगे, बहुत सारे अलग अलग यूनिक से वॉलपेपर हमें जो है मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हम ये वाला वॉलपेपर चूज़ करते हैं, ये वाला, तो इस तरह से इसमें जो यहाँ पर फिंगरप्रिंट आएगा। तो ये देखते हो जैसे यहाँ पर इसकी पोजीशन वगैरह चेंज करनी है तो वो भी हम कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम जैसे यहाँ पर फिलहाल के लिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है कि आप इस, इसका जो animation lock finger scale change करना चाहते हो वो भी कर पाएंगे और फिंगर की पोजीशन आपको चेंज करनी है तो वो भी यहाँ पर आप अपने हिसाब से जो है कर पाएंगे, ठीक है। तो नीचे रखेंगे तो बेटर लगेगा। तो यहाँ पर हम गाइस क्या करेंगे, ऊपर की साइड में नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ पर हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पर ये जो है वॉलपेपर हमें अपनी मोबाइल के स्क्रीन पर सेट करने का जो ऑप्शन है वो मिल जाता है, ठीक है। अब गाइस देख तो यहाँ पर हमें अप्लाई वाला ऑप्शन मिल रहा है, तो हम यहाँ पर अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Home screen and home screen and lock screen दोनों का ऑप्शन मिलेगा। तो मुझे होम स्क्रीन पर सेट करना है तो मैं होम स्क्रीन के ऊपर क्लिक करूंगा और उसके बाद यहाँ पर ये सक्सेसफुली जो अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ से हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर देखते तो होम स्क्रीन में यहाँ पर ये वॉलपेपर जो है सेट हो चुका है, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर हमें फिंगरप्रिंट वाला जो है एनिमेशन देखना है, तो इसके लिए सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में इस लॉक को अनलॉक करेंगे। जैसे इसे ओपन करेंगे उसके बाद यहाँ पर हम जो है डायरेक्टली अपना पहले लॉक ओपन करेंगे और उसके बाद इसके लिए क्या करना होगा कि इसे जो है अपने होम स्क्रीन में भी सेट करना होगा, ठीक है। तो मैंने सिर्फ अपने लॉक लॉक स्क्रीन में सेट किया है।
तो जैसे इसे हम दोनों पे सेट करेंगे, अप्लाई होम स्क्रीन के ऊपर भी सेट करेंगे, उसके बाद क्या होगा कि होम स्क्रीन के ऊपर सेट करने के बाद दोनों में यहाँ पर ये जो है सेट हो जाएगा, ठीक है। मैंने सिर्फ इसे जो लॉक स्क्रीन में सेट किया, जैसे ही होम स्क्रीन में सेट करेंगे उसके बाद इस तरह से वॉलपेपर में ये जो है आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में fingerprint wallpaper animation and 4K application को अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं।